दोस्तों अगर आप ऑप्शंस पे ट्रेड करते हो और सिर्फ दस हजार का कैपिटल आपके पास है तो भी आप चालीस हजार तक का प्रॉफिट बना सकते हो पूरे एक महीने में दो लॉट के साथ। आप देखिए आपके सामने लाइव प्रूफ मैं दिखाता हूं, चालीस हजार का प्रॉफिट पिछले ही महीने में बना था सिर्फ दस हजार का कैपिटल यूज करके। यहां पे देखिए दोस्तों आपको बाईस सौ का प्रॉफिट, चौबीस सौ, अठारह सौ, सोलह सौ, सत्ताईस सौ, इक्कीस सौ, इसी तरीके से कंसिस्टेंटली प्रॉफिट्स बने हैं। परसेंटेज भी आप देख सकते हो, एक कंसिस्टेंट परसेंटेज यहां पे रखा गया है। आप बोलोगे एक्सेल में दिखाना तो आसान है, लाइव में करके बताओ, तो चलिए Zerodha मैं आपको बताता हूं। लाइव ट्रेड्स ली गई है इसी स्ट्रेटेजी को लेके इसी महीने में, अगस्त महीने में पहले चार दिन का डेटा आपके सामने है। आप देख सकते हो यहां पे दो लॉट के साथ ट्रेडिंग की गई है। यहां पे देखिए बाइंग प्राइस जो है सात हजार आठ सौ, छह हजार आठ सौ, छह हजार छह सौ, दस हजार छह सौ, दस हजार के करीब करीब ये बाइंग प्राइस है। साथ ही साथ आप देख सकते हो प्रॉफिट एंड लॉस ग्यारह सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ और पंद्रह सौ का लॉस। इस तरीके से दोस्तों ये स्ट्रेटेजी बहुत जबरदस्त तरीके से वर्क होती है। आपको लाइव भी दिखाया हुआ, एक्सेल में भी दिखाता हूं, पिछले महीने का डेटा आप देख रहे हो। आपको भी अगर इस स्ट्रेटेजी से रेगुलरली कंसिस्टेंटली प्रॉफिट बनाना है तो बहुत ही आसान स्ट्रेटेजी है। मैं आपको आज इस वीडियो में पूरा स्ट्रेटेजी बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले जरूरी है आपको इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि देखिए मैं जानता हूं मार्केट में अलग-अलग स्ट्रेटेजीज को आप यूज करते हो और हर दिन नए लॉसेस बनाते हो और आपको लगता है कि मैं मार्केट से कुछ सीख रहा हूं, लेकिन कुछ नहीं सीख रहे। अगर आप एक स्ट्रेटेजी के ऊपर डिसिप्लिन से फोकस करोगे, एक स्ट्रेटेजी को हर दिन लगातार करोगे, तो आपको मार्केट में इसी तरीके के प्रॉफिट देखने मिलेंगे। तो मार्केट में पैसा बनता है, बस आपके पास ये प्लान होना चाहिए। तो प्लान क्या है, किस तरीके से एंट्री एग्जिट करना है, सारी चीजें इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों अगर आप जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। कम कैपिटल के साथ भी बड़ा प्रॉफिट देने वाली ये स्ट्रेटेजी आपको किस तरीके से प्रॉफिटेबल बनाएगी, ये मैं आज के वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, वीडियो को जरा भी स्किप मत कीजिए अगर आप भी मार्केट से प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो। Hello friends, welcome to Trade Swings. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। I hope दोस्तों आपका आज का दिन प्रॉफिटेबल रहा होगा। दोस्तों स्टॉप लॉस हंटिंग की स्ट्रेटेजी की मदद से आज भी हम लोग ने प्रॉफिट को बुक किया है, जिसकी लाइव ट्रेडिंग वीडियो यहाँ पे पोस्ट हो चुकी है। साथ ही साथ दोस्तों निफ्टी रेंज ब्रेकआउट स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग भी मैंने Telegram Channel के ऊपर आपको लेवल्स पोस्ट की थी। देखिए यहाँ पे हमारा प्रीमियम ग्रुप है जहाँ पे मैंने लेवल्स को पोस्ट किया था। आप देख सकते हो यहाँ पे bullish above resistance, bearish below support, every day मैं रेगुलरली यहाँ पे लेवल्स पोस्ट करता हूँ हर दिन सुबह सुबह। साथ ही साथ ये हमारा फ्री ग्रुप है, यहाँ पे दोस्तों मैं स्टॉप लॉस हंटिंग की लेवल्स पोस्ट करता हूँ, किस तरीके से मार्केट में स्टॉप लॉसेस अवेलेबल है, आप किस तरीके से उसे फाइंड आउट कर सकते हो, कैसे ट्रेड कर सकते हो। एवरी डे मॉर्निंग में मैं इसे पोस्ट करता हूं। आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है, वहां से आप हमारे Telegram के फ्री ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए दोस्तों आज के स्ट्रैटेजी की तरफ आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए ये आज का हमारा प्रॉफिट है। साथ ही साथ देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा, देखिए यहाँ पे हम लोगों ने अगस्त महीने के चार दिन का प्रॉफिट आप देख सकते हो, परसेंटेज यहाँ पे देख सकते हो fourteen percent, twenty nine percent, एटीन परसेंट। साथ ही साथ आप देख सकते हो दो लॉट के साथ ट्रेडिंग की है, सिर्फ दस हज़ार का कैपिटल यूज किया गया है। दोस्तों यही चीज़ मैंने पिछले महीने में पूरी बैक टेस्ट की है। आप देख सकते हो पिछले पूरे महीने भर में अगर मैंने इसी एक लॉजिक के साथ ट्रेड किया होता था, जो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा क्या लॉजिक है, कैसे ट्रेड लेनी है, आप भी हैरान हो जाओगे देख के कि जहां पे आप प्रॉफिट बना सकते थे वहां पे आप लॉस बना रहे हो। ये स्ट्रेटेजी पूरी एक मिनट के अंदर होने वाली है, पांच मिनट तीन मिनट आप नहीं यूज कर सकते, सिर्फ एक मिनट के अंदर इस स्ट्रेटेजी को करना है। सुबह सुबह जहां पे बाकी लोग एनालिसिस कर रहे होते थे, आप यहां पे प्रॉफिट बुक करके फ्री हो जाओगे। सही में दोस्तों, चाहे आप जॉब कर रहे हो, चाहे बिजनेस कर रहे हो, चाहे कोई भी दूसरा काम कर रहे हो, फिर भी दोस्तों इस स्ट्रेटेजी को पहले ही दस से पंद्रह मिनट में आप करके प्रॉफिट बुक करके निकल जाओ, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और मैक्सिमम टाइम्स आपको प्रॉफिट ही होगा, ये आपको देख के मालूम पड़ेगा। क्या स्ट्रेटेजी है, किस तरीके से इसे करना है, इसके लिए हम लोग को ट्रेडिंग व्यू में जाना पड़ेगा। ट्रेडिंग व्यू में देखिए मैंने एक्सेल शीट पहले आपको एक्सप्लेन करता हूँ। एक्सेल शीट के अकॉर्डिंग किस तरीके से ट्रेड बनी है मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे एक्सेल शीट अगर आप देखोगे तो इसमें मैंने प्रॉफिट परसेंटेज भी रखा है कि हमें कितना प्रॉफिट यहाँ पे एक्सपेक्ट करना है। कैपिटल की रिक्वायरमेंट है दस हज़ार, चलिए दस हज़ार आप अगर पंद्रह हज़ार भी रखते हो तो कोई बात नहीं, दस से पंद्रह हज़ार किसी दिन प्रीमियम्स महंगे होते हैं तो दस से पंद्रह हज़ार का कैपिटल रखा करो। उसके बाद में देखिए आपको यहाँ पे अगर आप इसी स्ट्रेटेजी को आठ लॉट के साथ करते थे तो वन लाख फिफ्टी नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट बनता था। बट एनीवेज ये हमारा फ्यूचर टारगेट होने वाला है और करंट हमारा टारगेट होने वाला है सिर्फ एक लॉट। जो लोग नए हैं वो तो पेपर ट्रेडिंग ही करो, कोई ज़रूरत नहीं लाइव मार्केट में करने की, पेपर ट्रेडिंग करो। और जो लोग थोड़ा सा एक्सपीरियंस लिया है वो एक लॉट के साथ कर सकते हैं। एक लॉट में इस स्ट्रेटेजी को अगर सक्सेसफुल करते हो तो दो लॉट कर दो, फिर चार लॉट, फिर आठ लॉट, ये आपका टारगेट होने वाला है। इसी तरीके से आपको स्ट्रेटेजी करनी है। चलिए अब बैक टेस्टिंग के पहले यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, फिर वहाँ पे भी जाके आपको बता दूंगा। देखिए यहाँ पे बाईस सौ, चौबीस सौ, अठारह सौ, एक चीज़ आपको इसमें कॉमन दिख रही है कि मैंने जो प्रॉफिट का यहाँ पे जो परसेंटेज है, जो एवरेज है वो सेम रखा है। जहाँ पे देखिए चौबीस सौ मतलब टू थाउजेंड से लेके थ्री थाउजेंड तक ही आपका प्रॉफिट यहाँ पे दिखेगा। बहुत ही कम बार आपको तीन हज़ार के ऊपर यहाँ पे प्रॉफिट दिखेगा, क्योंकि ये मैंने एवरेज रखा है। और हमारा लॉस यहाँ पे कितना होगा, तो देखिए लॉस हमारा होगा अराउंड फोर्टीन टू फिफ्टीन परसेंट का हमारा लॉस होता है। मतलब यहाँ पे अगर मैं दो हज़ार का प्रॉफिट बुक कर रहा हूँ तो मेरा लॉस जो है वो पंद्रह सौ के आसपास रहेगा। पंद्रह सौ, सोलह सौ, पंद्रह सौ, चौदह सौ ये हमारा लॉस रहेगा। और यही चीज़ आप यहाँ पे Zerodha में भी देख सकते हो, मैंने मेरा जो लॉस है वो पंद्रह सौ के आसपास ही है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मैं आपको स्ट्रैटेजी बताता हूँ किस तरीके से करनी है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपको कुछ एग्जाम्पल्स के साथ आपको बताता भी हूँ पूरा जुलाई मंथ। देखिए ये चार तारीख का जो जुलाई मंथ है वो शुरू हुआ था तीन तारीख को, तो तीन तारीख को हमें कोई ट्रेड यहाँ पे नहीं मिली। मार्केट खुलते ही ऊपर गया तो यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं बनी क्योंकि मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप था। ऐसे दिन मोस्ट प्रॉब्ली मैं अवॉइड करता हूँ, अगर ट्रेड किया भी तो मेरे सेटअप के अकॉर्डिंग मिल गया तो मैं करता हूँ। अभी देखिए यहाँ पे सिंपली लॉजिक क्या है, देखिए मार्केट में सबसे पहले आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये चीज़ों को हटा दीजिए, ओके मैं आपको बताता हूँ। देखिए एनालिसिस कैसे करना है। अभी मान लीजिए आपके सामने डेटा क्या है उसके अकॉर्डिंग आपको ट्रेड बनानी है। डेटा आपके सामने क्या है, तो देखिए मेरे सामने एक दिन पहले का डेटा आपको चेक करना है इस स्ट्रैटेजी को करने के लिए, क्योंकि सुबह सुबह ही ये स्ट्रैटेजी वर्कआउट होती है। सिर्फ एक दिन पहले का डेटा आपको देखना है, वो भी आपको देखना है मार्केट में बायर सेलर कहाँ पे अवेलेबल है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले देखिए जो बायर है वो मार्केट में यहाँ पे आया था। देखिए ये लो पॉइंट दिख रहा है आपको, यहाँ पे मार्केट में बायर आया था, राइट। इसको थोड़ा सा मैं थिक कर देता हूँ ताकि आपको दिख जाए, ओके। यहाँ पे मार्केट में बायर आया था। अब देखिए ये जो बायर है क्या ये मार्केट में अवेलेबल है? तो नहीं, मार्केट ने इसका 50% से प्रॉफिट कम कर दिया है, तो ये तो अवेलेबल नहीं। तो दूसरा जो बायर मार्केट में आया था वो इस लेवल पे आया था। देखिए यहाँ पे मार्केट में बायर है, राइट। ये देखिए यहाँ पे बायर है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बायर, ओके। बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रैटेजी है दोस्तों, थोड़ा सा इसे समझने की कोशिश कीजिए। अगर एक बार इसे सीख गए ना तो मार्केट में लगातार प्रॉफिट बनाओगे। देखिए यहाँ पे बायर मार्केट में अवेलेबल है और यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस है। देखिए क्लोजिंग प्राइस, क्लोजिंग प्राइस क्या होती है ना, मैं आपको बताता हूँ क्लोजिंग प्राइस कैसे होती है दोस्तों। देखिए यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस मतलब प्रीवियस डे पे मार्केट जहाँ पे क्लोज हो गया, अगर प्रीवियस डे की क्लोजिंग प्राइस नीचे है तो इस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग ये माना जाता है कि क्लोजिंग प्राइस पे बायर और सेलर दोनों अवेलेबल होते हैं। क्लोजिंग प्राइस पे बायर और सेलर दोनों अवेलेबल होते हैं। देखिए इस स्ट्रेटेजी में हम लोग क्या करने वाले हैं, जहां पे भी बायर या सेलर के स्टॉप लॉसेस मिलेंगे तो हम उसे हंट करने की कोशिश करेंगे। एक सिंपल सा लॉजिक पहले आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए मान लीजिए यहाँ पे बायर है, ओके, यहाँ पे बायर है और मार्केट, ये क्लोजिंग प्राइस है, यहाँ पे बायर और सेलर दोनों है। अब देखिए मार्केट यहाँ पे ओपन हो गया, ओके, ये कितने पॉइंट्स है, मान लीजिए लगभग 200 पॉइंट्स ऊपर मार्केट ओपन हो गया, 200। तो यहाँ पे कौन प्रॉफिट में रहेगा? बायर प्रॉफिट में रहेगा। सेलर तो यहाँ पे निकल गया, क्योंकि सेलर का अगर गैप डाउन होता था तो सेलर प्रॉफिट में होता था। बायर प्रॉफिट में क्यों है? क्योंकि मार्केट गैप अप है 200 पॉइंट। अब देखिए 200 पॉइंट ये बायर प्रॉफिट में है, तो हम लोग को टारगेट क्या करना है? टारगेट करना है इस बायर के स्टॉप लॉसेस को, इस बायर के स्टॉप लॉसेस को। अब देखिए अगर ये जो डिफरेंस है, ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस अगर 100 पॉइंट है, 150 पॉइंट है, तो मार्केट हो सकता है इमीडिएटली एक बड़ी कैंडल बना के या इस तरीके से इस बायर के स्टॉप लॉसेस को पूरा हंट कर ले, या फिर ऊपर जाके यहाँ पे इस तरीके से ऊपर पैटर्न बनाए और फिर यहाँ पे आके इस बायर के स्टॉप लॉसेस को हंट कर ले। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि मार्केट अगर ये डिस्टेंस बहुत बड़ा है, मान लीजिए ये डिस्टेंस 400 पॉइंट का है, 400 या 350 पॉइंट्स का, तो इस बायर को डर लगने लगेगा मार्केट में। जैसे ही मार्केट गैप अप रहता है तो थोड़ा सा नीचे आ गया तो इसको प्रॉफिट वैसे तो अच्छा बन रहा है, साढ़े तीन सौ चार सौ पॉइंट है, तो ये क्या करेगा, अपने पोजीशन से एग्जिट लेने की कोशिश करेगा। तो मार्केट थोड़ा सा नीचे आने के बाद जैसे ही इसने पोजीशन से एग्जिट लिया, मार्केट वहीं से ऊपर जाना शुरू हो जाएगा। तो देखिए ये सारे लॉजिक मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, पहले एक स्ट्रैटेजी जो है ये अभी आपको सिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या स्ट्रैटेजी है, तो देखिए बायर और सेलर क्लोजिंग प्राइस पे अवेलेबल है, यहाँ पे बायर अवेलेबल है जो यहाँ से बाइंग की हुई है, राइट। और देखिए यहाँ पे जो है अगर आप देखोगे, वन सेकंड में चेक करता हूँ पहले, देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ओके। तो देखिए अगर कोई सेलर अवेलेबल होगा तो देखिए यहाँ पे अवेलेबल होगा इस जगह पे, सेलर जो है वो यहाँ पे अवेलेबल होगा। ये देखिए यहाँ पे सेलर अवेलेबल होगा, राइट, यहाँ पे सेलर। तो देखिए यहाँ से सेलिंग आई है तो यहाँ पे सेलर अवेलेबल, यहाँ पे से बाइंग आई तो यहाँ पे बायर अवेलेबल होगा, यहाँ पे बायर सेलर दोनों होंगे। अब जैसे ही मार्केट ओपन होता है, वन मिनट का टाइम फ्रेम निफ्टी बैंक का चार्ट है, ये फर्स्ट कैंडल को आप देख सकते हो, फर्स्ट कैंडल का यहाँ पे हाई ब्रेक हुआ। अगर आप देखोगे क्लियरली तो फर्स्ट कैंडल का यहाँ पे हाई ब्रेक हुआ। तो हाई ब्रेक होने पे मार्केट में कौन आएंगे? मार्केट में आएंगे बायर्स। हाई ब्रेक होने पे मार्केट में आएंगे बायर्स। अब देखिए इस सेलर का स्टॉप लॉसेस कट गया, मार्केट जैसे ही ऊपर गया इस सेलर के स्टॉप लॉसेस को हंट कर लिया। ये बायर जो है ये मार्केट में प्रॉफिट में है, आप खुद देख सकते हो इस बायर को मार्केट में बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे देखने मिल रहा है। तो अब आपको ट्रेड कैसे बनानी है? ट्रेड सिंपल लॉजिक पे बनानी है कि स्टॉप लॉसेस नीचे है, स्टॉप लॉसेस नीचे है तो आपको ट्रेड पुट साइड की बनानी है, और जब भी यहाँ पे बायर्स एक्टिवेट होंगे तब आप पुट साइड की ट्रेड बनाओगे। तो यहाँ पे सिंपली देखिए जैसे ही फर्स्ट कैंडल जो है, ये देखिए ये फर्स्ट कैंडल, इसका हाई ब्रेक हुआ और कोई ग्रीन कैंडल आपको यहाँ पे दिख जाती है तो आप यहाँ पे पुट साइड की ट्रेड बनाओगे। ओके, ग्रीन कैंडल, देखिए सिंपल लॉजिक है, स्टॉप लॉसेस कहाँ पे है तो देखिए यहाँ पे स्टॉप लॉसेस है, यहाँ पे स्टॉप लॉसेस है। अब मार्केट ओपन कहाँ पे हुआ? गैप अप, और ये डिस्टेंस भी ज़्यादा बड़ा नहीं है। डिस्टेंस को अगर आप देखोगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक करीब करीब 100 पॉइंट का है। तो मान लीजिए यहाँ पे जो बायर बैठा है उसको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं बन रहा है, तो ये थोड़ा वेट करेगा कि उसको लगेगा और प्रॉफिट बढ़ेगा। तो यहाँ पे जैसे ही मार्केट खुला, फर्स्ट कैंडल का हाई ब्रेक हुआ, यहाँ पे बायर्स एक्टिवेट हो गए और ऊपर कोई भी स्टॉप लॉसेस नहीं है, ऊपर कोई स्टॉप लॉसेस नहीं है, सारे स्टॉप लॉसेस नीचे है, तो हमें पुट साइड की ट्रेड बनानी है। आप देख सकते हो यहाँ पे सिंपली अगर आप देखोगे तो इस ग्रीन कैंडल पे आपको एंट्री बना लेनी है। स्टॉप लॉस आपको करीब करीब स्पॉट के चार्ट में 80 पॉइंट, ऑप्शंस के चार्ट में 40 पॉइंट, टारगेट आपका होगा ये क्लोजिंग प्राइस। यहाँ जो क्लोजिंग प्राइस लगाई है ना, इस क्लोजिंग प्राइस को जैसे ही मार्केट ब्रेकआउट करता है आपको मार्केट से निकल जाना है। देखिए यहाँ पे पॉइंट थर्टी परसेंट मतलब तीस परसेंट का प्रॉफिट आपको यहाँ पे बन सकता था। यही चीज़ मैंने एक्सप्लेन की है। देखिए यहाँ पे 2250 का प्रॉफिट बना है। देखिए <coughs> थोड़ा सा आपको लग सकता है कि यार मुझे समझा नहीं, तो मैं आपको समझा दूंगा। देखिए मार्केट में इतना भी इजी नहीं है कि आपने एंट्री बना ली और हर बंदा यहाँ पे पैसे कमाने के लिए आता है तो मार्केट सबको पैसे देते बैठेगा तो मार्केट में कैसे कमाएंगे लोग। देखिए एक का पैसा दूसरे को जाता है, it's a zero sum game. Zero sum game का मतलब है मार्केट में कोई पैसा, कोई यहाँ पे आपको अलग से पैसा नहीं देता है। किसी एक को लॉस होता है तो आपको प्रॉफिट, आपको अगर लॉस होता है तो किसी और को प्रॉफिट, यही चीज़ मार्केट में चलती है। तो सिंपली देखिए आपको ये स्टॉप लॉस हंटिंग से आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो कि मार्केट में किसको लॉस हो सकता है, किसको प्रॉफिट हो सकता है। देखिए यहाँ पे सिंपली हाई को ब्रेक किया, ग्रीन कैंडल बनी, लेकिन मार्केट को ऊपर नहीं जाना चाहिए क्योंकि ऊपर कोई भी स्टॉप लॉसेस नहीं है, ऊपर कोई स्टॉप लॉसेस नहीं है, स्टॉप लॉसेस नीचे तो आपको पुट साइड की ट्रेड लेनी है। और मार्केट अगर हाई ब्रेक करता है तो यहाँ पे बायर्स को एक्टिवेट करेगा, और बायर्स को एक्टिवेट करेगा तो हमें यहाँ पे समझ में आना चाहिए कि ये ट्रैप है, बायर्स के लिए ट्रैप है। और वही हम लोग एक ग्रीन कैंडल देखने पे, एक जैसे ही यहाँ पे देखिए ग्रीन कैंडल के बाद एक रेड कैंडल दिखती है, तो उस रेड कैंडल पे हम लोग एंट्री बना लेंगे। जैसे ही ये रेड कैंडल यहाँ पे बनती है हम लोग यहाँ पे एंट्री बना लेंगे। ओके, तो चलिए आगे जाके आपको समझाता हूँ किस तरीके से और भी ये चीज़ें वर्कआउट होती है। वन सेकेंड, देखिए ये एक दिन का आपने देख लिया, आगे आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या था, दोनों ट्रेड आप समझिए फिर आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस है, क्लोजिंग प्राइस पे बायर और सेलर दोनों बैठे हैं। ओके, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए जो सेलर है, यहाँ पे सेलर बैठे हैं, राइट, यहाँ पे सेलर है। देखिए जिसने सेलिंग किया है मार्केट में, ये सेलिंग को देखिए, ये मार्केट ने इसके प्रॉफिट को ज़रा भी कम नहीं किया है, तो इसीलिए ये सेलर जो है ये अच्छे प्रॉफिट में है। लेकिन अगर आप देखोगे मार्केट खुला कहाँ पे है, तो मार्केट नीचे खुला। अब मुझे बताइए नीचे क्या कोई स्टॉप लॉसेस अवेलेबल है? अगर मार्केट इस तरीके से नीचे जाता है तो क्या नीचे कोई स्टॉप लॉसेस है? बिल्कुल भी नहीं है। तो मार्केट नीचे क्यों जाएगा? इसीलिए अगर आप देखोगे तो मार्केट में इस तरीके का पैटर्न अगर बनता है, मार्केट में कोई रेड कैंडल बन गई तो ये एक सेलर्स का ट्रैप होता है। मार्केट में सेलर्स को ट्रैप किया, आप देख सकते हो यहाँ पे रेड कैंडल बनी, फिर से मार्केट जब नीचे आया और जब भी यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी, ये एक ग्रीन कैंडल, तो यहाँ पे मैंने कॉल साइड की पोजीशन बना ली। आप देखो यहाँ पे भी 0.36 मतलब 36% का प्रॉफिट बन चुका है। क्लियरली आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे एग्जिट क्यों लिया, एंट्री और एग्जिट दोनों आपके सामने होते हैं। देखिए यहाँ पे रेड कैंडल बनी, मुझ उसके बाद ग्रीन कैंडल बनी, तो मुझे पता है कि स्टॉप लॉसेस सभी ऊपर के साइड है। अब देखिए इस सेलर को प्रॉफिट कितना बन रहा है, देखिए कितना प्रॉफिट बन रहा है। इस सेलर को जो प्रॉफिट बन रहा है लगभग साढ़े पाँच सौ पॉइंट्स का है। तो आपको क्या लगता है ये जो सेलर है इसको इतना बड़ा प्रॉफिट मिल रहा है तो क्या ये इतना लॉस लेगा? नहीं, ये क्या करेगा, जब भी इसका प्रॉफिट 50% से कम हो जाएगा तो ये मार्केट से एग्जिट ले लेगा। तो यहाँ पे देखिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल है, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको लगाना है। देखिए बराबर यहाँ पे 0.5 और 0.6 की लेवल आ रही है, आप क्लियरली देख सकते हो। ये देखिए मतलब इस सेलर का जो प्रॉफिट है वो मार्केट ने 50% से कम कर दिया, तब इसने अपनी पोजीशन से एग्जिट ले लिया और मार्केट फिर से नीचे निकल गया। तो अगर आपने यहाँ पे एंट्री बनाई है, आपको इस एरिया में एग्जिट करना ही करना है। यही सोच के यहाँ पे एंट्री और एग्जिट को प्लान किया गया। ये भी स्टॉप लॉस हंटिंग से हम लोग ने यहाँ पे एग्जीक्यूट कर दिया। ऊपर सारे स्टॉप लॉसेस से, नीचे कोई स्टॉप लॉसेस नहीं था, इसलिए कॉल साइड की ट्रेड बनानी थी। एग्जिट करने का रीजन सिंपल था कि ऊपर जो सेलर था उसका 50% से मार्केट प्रॉफिट कम कर देगा तो ऊपर स्टॉप लॉसेस खत्म हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। आप एक्सपेक्ट मत करो कि मार्केट ऐसे ऊपर जाएगा, नहीं, ये सेलर निकल जाएगा तो डेफिनेटली यहाँ पे ऊपर भी स्टॉप लॉसेस अवेलेबल नहीं रहेंगे। तो इसीलिए ये मोमेंट के बाद आप देख सकते हो मार्केट नीचे क्यों गया, क्योंकि ऊपर कोई स्टॉप लॉसेस नहीं है। तो मार्केट यहाँ से जो बाइंग आई है उनके स्टॉप लॉसेस हंट करने का काम करेगा और यही चीज़ मार्केट में हुई है। जब ऊपर और नीचे दोनों स्टॉप लॉसेस खत्म हो गए, देखिए मार्केट किस तरीके से साइडवेज रहा। देखिए मार्केट को समझने की कोशिश कीजिए, प्रॉफिट बनना ईजी है, लेकिन आपको समझना ज़रूरी है कि आप लोग क्या करते हो, आप लोग यहाँ वहाँ के calls को देखते हो, आप लोग सीखने की कोशिश नहीं करते। देखिए यहाँ पे सिंपली क्या हुआ है, देखिए क्लोजिंग प्राइस है, क्लोजिंग प्राइस पे कौन रहता है, बायर और सेलर। ओके, सिंपल चीज़ है। तो यहाँ पे बायर और सेलर के स्टॉप लॉसेस अवेलेबल है। मार्केट गैप डाउन खेला तो किसको प्रॉफिट हो गया, सेलर को प्रॉफिट हो गया, बायर तो यहाँ पे लॉस में निकल गया। ओके, यहाँ पे जो बायर बैठा है वो भी यहाँ पे टिका होगा, लेकिन वेट करेगा क्योंकि उसको भी खुलते ही मार्केट ने प्रॉफिट दिखाना शुरू किया, तो हो सकता है वो भी यहाँ पे पोजीशन को होल्ड करे। अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे कॉल साइड की ट्रेड बनानी है। अब चाहे आप ट्रेड इस कैंडल पे बनाओ, क्योंकि देखिए मार्केट ने यहाँ पे सेलर्स को एक्टिवेट किया, या आप चाहे तो इस कैंडल पे भी यहाँ पे कॉल को खरीदो, लेकिन निकलना आपको तभी है जब यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस का हाई ब्रेक हो। ये क्लोजिंग प्राइस है, जैसे ही क्लोजिंग प्राइस का हाई ब्रेक होता है आपको निकल जाना है, क्योंकि मार्केट में यहाँ पे बायर्स आ जाएंगे और जब भी मार्केट में बायर्स आएंगे उनके स्टॉप लॉसेस नीचे होते हैं, तो वो हंट करने के लिए मार्केट नीचे आएगा। तो हमें सबसे फर्स्ट स्टॉप लॉस हंटिंग करना है। देखिए जैसे कि आप देखो यहाँ पे बायर सेलर के ऐसे लेवल पे, इसलिए मैंने यहाँ पे कॉल साइड की ट्रेड बनाई और आप देख सकते हो कॉल साइड की ट्रेड में हम लोगों ने यहाँ पे भी 27% का प्रॉफिट बनाया होता था। देखिए सिंपल वे में। <coughs> उसके आगे भी अगर देखोगे तो मार्केट ऊपर ही गया है। अगर आप लॉजिक देखोगे तो देखिए मार्केट यहाँ पे ऊपर ही गया है, तो आप चाहो तो बड़ा प्रॉफिट भी यहाँ पे बना सकते थे। तो एनीवेज ये तो आपके ऊपर है, लेकिन सिंपली मैंने कॉल साइड की ट्रेड यहाँ पे क्यों बनानी है इसका लॉजिक आपको बता दिया कि मार्केट में यहाँ पे जो बायर सेलर के स्टॉप लॉसेस है, तो आपको मार्केट में यहाँ पे जब भी सेलर्स आपको दिखेंगे कि एक्टिवेट हो रहे हैं तो यहाँ पे सेलर्स को ट्रैप करने की कोशिश मार्केट करेगा और फिर मार्केट हो सकता है इस बायर सेलर के स्टॉप लॉसेस को हंट करने के लिए ऊपर जाए। ओके, चलिए और एक दिन का आपको दिखा देता हूँ। देखिए जितना आप देखेंगे ना उतना आपको मज़ेदार लगेगा ये चीज़, मैं आपको सही में बोलता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, तो देखिए बायर सेलर के स्टॉप लॉसेस यहाँ पे अवेलेबल है, मार्केट यहाँ पे खुला है। अगर आप देखोगे सिंपली देखिए बायर सेलर के स्टॉप लॉसेस अवेलेबल है तो क्लोज, ये बहुत ही बड़ा डिस्टेंस है। अगर आप देखोगे ये डिस्टेंस को तो कितना डिस्टेंस है क्लोजिंग प्राइस से लेके, देखिए करीब करीब 170 180 पॉइंट का डिस्टेंस है। अब देखिए जो भी सेलर यहाँ पे होगा, जो भी सेलर यहाँ पे ऊपर होगा, जिसने यहाँ पे सेलिंग किया है, जिसने यहाँ पे सेलिंग किया है, क्या वो यहाँ पे वेट करेगा इतना अपना प्रॉफिट जीरो होने के लिए? नहीं। तो ये क्या करेगा, जैसे ही उसका जो प्रॉफिट है मार्केट 50% से कम करने लगे, वो फिर से वो पोजीशन को एग्जिट करने लगेगा। तो इसीलिए अगर हम लोग यहाँ पे एंट्री बना रहे हैं तो यहाँ पे हमारा एग्जिट होना ही चाहिए, इस जोन में हमारा एग्जिट होना चाहिए, चाहे हमें प्रॉफिट कम हो रहा हो चाहे ज़्यादा हो रहा हो, कुछ भी है, हमें यहाँ पे एग्जिट करना ज़रूरी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे किस बेसिस पे ट्रेड बनाई, जो फर्स्ट कैंडल बनी उसका यहाँ पे हाई ब्रेक लो ब्रेक हुआ। देखिए लो ब्रेक हुआ। अब लो ब्रेक होने पे आपको पता है कौन एक्टिवेट होंगे, सेलर्स। सेलर्स एक्टिवेट होंगे तो उनके स्टॉप लॉसेस ऊपर होंगे। तो मुझे यहाँ पे कॉल साइड की ट्रेड बनानी है, तो मैंने इस कैंडल पे कॉल साइड की ट्रेड बनाई और यहाँ से यहाँ तक करीब करीब 24% का प्रॉफिट निकाला। मुझे यहाँ पे निकलना ज़रूरी था क्योंकि यहाँ पे 50% से इस सेलर का प्रॉफिट मार्केट कम कर रहा है, तो हो सकता है ये निकल जाए तो मार्केट और नीचे गिर जाएगा। तो यहाँ पे भी प्रॉफिट बना। ओके, यहाँ पे देखिए सिंपली देखिए यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हुआ है। अब यहाँ पे हुआ क्या, मैं आपको सिंपली देखिए यहाँ पे भी स्टॉप लॉस हिट नहीं होता था, लेकिन थोड़े के लिए हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ, थोड़े के लिए जो है मैं वही बताऊंगा आपको, झूठा मूठा चीज़ें यहाँ पे नहीं बताऊंगा। देखिए यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस है, क्लोजिंग प्राइस पे कौन होते हैं, बायर और सेलर। यहाँ पे कौन है, सेलर्स है मार्केट में, यहाँ पे सेलर्स है, यहाँ पे बायर और सेलर दोनों है। मार्केट खुलते ही सबसे पहले देखिए ये सेलर जो है उसको छोटा मोटा प्रॉफिट दिख रहा है, ये बायर जो है उसको यहाँ पे मार्केट टारगेट करने की कोशिश कर सकता है। अब हुआ क्या, मार्केट खुलते ही देखिए यहाँ पे इस तरीके से ऊपर गया तो इस सेलर को मार्केट ने सबसे पहले निकाल दिया, सबसे पहले इस सेलर को मार्केट ने निकाल दिया। फिर यहाँ पे एक प्राइस एक्शन बनाया हाई ब्रेक होने का, हाई ब्रेक होने का प्राइस एक्शन बनाया। तो देखिए इस रेड कैंडल पे आपको एंट्री बनानी है। जैसे ही मार्केट में देखिए हाई ब्रेक होता है, आप देखो यहाँ पे सिंपली मार्केट ने देखिए यहाँ पे जो डे का हाई था उसे भी ब्रेक किया, उसके बाद देखिए प्रॉपर रेड कैंडल यहाँ पे बना दी। तो अगर आपने यहाँ पे एंट्री बनाई होती थी तो डेफिनेटली देखिए यहाँ पे एक आपको दिखेगा राउंड नंबर भी है, साइकोलॉजिकल नंबर भी है, जो कि है देखिए आपके सामने है फोर्टी फाइव थाउजेंड का। तो देखिए मार्केट ने सिंपली आप देख सकते हो फोर्टी फाइव थाउजेंड के साइकोलॉजिकल नंबर को ब्रेक किया, फिर यहाँ पे एक रेड कैंडल बनाई, उसमें हम लोग ने एंट्री बनाई पुट साइड की। मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर गया, देखिए थोड़ा सा, नहीं तो हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं होता था। अगर आप देखोगे थोड़ा सा हिट करने के बाद देखिए मार्केट नीचे ही गया और यहाँ पे भी हमारा टारगेट बहुत अच्छी तरीके से अचीव होता था। ये देखिए पचास परसेंट भी मिलते थे, बट यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो ये चीज़ मैंने आपको बताई है। दस जुलाई को अगर आप देखोगे तो हमारा स्टॉप लॉस मैंने यहाँ पे कंसिडर किया हुआ है, ये देखिए। <coughs> चलिए आगे जाके देखते हैं दोस्तों। देखिए एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि कल फ्राइडे है और एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट मैं आप सभी ट्रेडर्स के लिए करने वाला हूँ। कल रात नौ बजे के वीडियो में एक बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है, तो कल का वीडियो बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। कल वो बड़ा सरप्राइज आप सभी ट्रेडर्स के लिए है। इस सरप्राइज में आपके फ़ायदे की चीज़ होने वाली है। अब ये क्या होता है ये तो आपको कल के वीडियो में पता चलेगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है तो अभी सब्सक्राइब करके रखो। Trade swings यूट्यूब चैनल हमारा चैनल का नाम है, वहां पे आपको ये वीडियो मिल जाएगा रात नौ बजे। अभी सब्सक्राइब करके रखो। देखिए और एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, देखिए यहाँ पे अगर आप प्ले मेंबरशिप सेक्शन में जाते हो, देखिए हमारा मेंबरशिप सेक्शन है Trade Swings के प्रीमियम मेंबर्स के लिए ये सेक्शन है, जहाँ पे आपको एडवांस प्राइस एक्शन का क्लास या फिर वीवैप की strategy, gap up gap down, मतलब एडवांस लेवल का कंटेंट आपको यहाँ पे मिल जाता है। साथ ही साथ ये जो स्टॉप लॉस हंटिंग की लाइव ट्रेड्स होती है ये भी मैं यहाँ पे पोस्ट करता हूँ। एस एल हंटिंग की जो लाइव ट्रेड्स होती है ये भी मैं यहाँ पे पोस्ट करता हूँ। तो इस तरीके से आपको ये मेंबरशिप सेक्शन में मिल जाएगा। ये सारे videos S L hunting eighty points, S L hunting fifty points, ये सारे वीडियोस आपको इस सेक्शन में मिल जाएंगे। तो इस सेक्शन को आप ज़रूर एक्सेस कीजिए। इसके लिए आपको ज्वाइन बटन पे क्लिक करना होगा। ज्वाइन बटन पे Click करते ही आपको इस प्रीमियम मेंबरशिप के सेक्शन में एक्सेस मिल जाएगा।
Hello friends.
तो ये देखिए ज्वाइन बटन है, यहाँ से आप इसे ज्वाइन कर सकते हो।
और अगर आपको ये जो कोर्स सीखना है, ये जो कोर्स मैं आपको अभी बता रहा हूँ, इस कोर्स को अगर आपको सीखना है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में आपको यहाँ पे एसएल हंटिंग कोर्स फ्री में मिल जाएगा, जहाँ पे देखिए day one, day two, day three, day four और भी वीडियोस आने वाले हैं। इस पूरे कोर्स को अगर आप सीख लेते हो तो आपको ये सारी चीज़ें, ये प्रॉफिट जो मैं बना रहा हूँ ना, ये इसी कोर्स के बलबूते पे बना रहा हूँ। तो आप भी इस कोर्स को सीखो और इसी तरीके से एनालिसिस आप भी कर सकते हो। देखिए यहाँ पे हम लोग ने किस तरीके से ट्रेड बनाई है। देखिए यहाँ पे मार्केट में क्या हुआ, अगर आप देखोगे मार्केट में देखिए यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस है, यहाँ पे बायर है अवेलेबल है, यहाँ पे बायर है, यहाँ पे बायर सेलर दोनों है। मार्केट ओपन हो गया, gap up, gap up open होने के बाद मार्केट में सेलर तो निकल गया, तो बायर प्रॉफिट में है, बायर प्रॉफिट में है। अब इनका प्रॉफिट कम करने के लिए मार्केट नीचे ज़रूर आएगा। तो देखिए सिंपली अगर आप देखोगे मार्केट में एक फर्स्ट कैंडल बनी, उसका हाई ब्रेक हो गया, साइकोलॉजिकल लेवल भी थी 45,000 की, वो भी ब्रेक हो गई। तो मार्केट में यहाँ पे एक्टिवेट कौन हो रहा है, बायर्स। और हमें ट्रेड कहाँ पे लेनी है, पुट साइड की। क्यों पुट साइड की? क्योंकि स्टॉप लॉसेस नीचे है, ऊपर तो कोई स्टॉप लॉसेस नहीं है। तो इसीलिए पुट साइड की ट्रेड बनाने के लिए सिंपली आपको प्राइस एक्शन जो देखना है वो होना चाहिए बुलिश, बुलिश प्राइस एक्शन, क्योंकि मार्केट यहाँ पे बायर्स को ट्रैप करेगा। तो फर्स्ट कैंडल का हाई जैसे ही ब्रेक हुआ, ऊपर जाने के बाद देखिए बायर्स को और यहाँ पे एक्साइटमेंट किया। फिर यहाँ पे इस रेड कैंडल पे अगर हम लोग ने एंट्री बनाई होती थी, थोड़ा सा मार्केट ने यहाँ पे हमें लॉस दिखाया होता था, लेकिन एंड ऑफ the day अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी हमारा टारगेट हिट हुआ है। देखिए स्टॉप लॉस मैं इसमें थोड़ा सा फ्लेक्सिबल करता हूँ, 40 से 50 पॉइंट बैंक निफ्टी में मैं स्टॉप लॉस को फ्लेक्सिबल करता हूँ, मैक्सिमम 50 पॉइंट के ऊपर मैं नहीं जाता। 50 पॉइंट ये मेरा फाइनल स्टॉप लॉस होता है। 40 पॉइंट मैं कम से कम रखता हूँ, लेकिन 40 से 50 पॉइंट अगर मुझे लगता है कि कोई इंपॉर्टेंट लेवल है, जैसे मुझे यहाँ पे पता था कि मार्केट में ऊपर कोई स्टॉप लॉसेस अवेलेबल नहीं है, अगर मार्केट यहाँ पे नीचे जाने के बाद देखिए इस तरीके से प्राइस एक्शन बना भी रहा है तो सिर्फ बायर्स मार्केट में आएंगे, यहाँ पे सिर्फ बायर्स आएंगे, बायर्स आएंगे और मार्केट में ऊपर कोई स्टॉप लॉसेस नहीं है, तो मैं इसलिए वेट कर सकता हूँ। तो इसीलिए हमारे लिमिट के अंदर अगर ये हो जाता है तो हम लोग इसे वेट करके ये प्रॉफिट बना सकते हैं। ओके, चलिए आगे भी देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ है, सिंपली देखिए क्लोजिंग प्राइस पे बायर सेलर, यहाँ पे बायर अवेलेबल है, मार्केट ओपन होते ही सेलर को निकाल दिया, बायर को प्रॉफिट में डाल दिया। यहाँ पे देखिए इस तरीके से मार्केट नीचे गया, फिर ऊपर गया, इस ग्रीन कैंडल पे बायर्स एक्टिवेट हो गए। बायर्स एक्टिवेट होने के बाद हमें पता है मार्केट नीचे ही जाएगा, क्योंकि सबसे पहले स्टॉप लॉसेस यहाँ पे लगे हैं, तो इनके हंट करने के लिए मार्केट नीचे आएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल बनी है उसके बाद में रेड, रेड, तो इस रेड कैंडल पे हम लोग एंट्री बनाएंगे। आप देखिए यहाँ से यहाँ तक हमें करीब करीब कितने परसेंट मिले हैं, 33% का प्रॉफिट बन सकता था। सिंपल देखिए किस तरीके से। उसके बाद देखिए मार्केट यहाँ पे ऊपर ही गया है। चलिए आगे भी देखते हैं। देखिए जितने दिन आपको दिखाऊंगा उतने आपको लॉजिक समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या हुआ है मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए ये एक बहुत ही लर्निंग एग्जाम्पल आपके लिए है। यहाँ पे देखिए मार्केट में क्लोजिंग प्राइस यहाँ पे है और मार्केट ओपन हुआ है करीब करीब, देखिए यहाँ पे ऊपर होने के बाद दो पैंसठ point two sixty five points ऊपर गया है। और देखिए ये बहुत बड़ा प्रॉफिट हो गया है इस बायर को, ये जहाँ पे जो भी बायर है उसको एक बहुत अच्छा प्रॉफिट हो गया है। अब क्या होगा, अगर ये ज़्यादा बड़े प्रॉफिट में रहता है तो मार्केट इसके प्रॉफिट को कम करने की कोशिश करता है, या तो फिर यहाँ पे अपना ये स्टॉप लॉस को हम लोग कंसिडर नहीं करते। यहाँ पे जो स्टॉप लॉस है अगर इसको ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है इस बायर को तो उसे हम कंसिडर नहीं करते, हम लोग न्यू स्टॉप लॉस के अकॉर्डिंग काम करते। तो यहाँ पे देखिए इस केस में आपको क्या करना है, फिबोनाची लगाना है। देखिए मार्केट में इतना ऊपर ये मार्केट ओपन हो गया तो सब लोग यही सोचते हैं कि अब मार्केट नीचे जाएगा और बहुत सारे लोग सेलिंग करने पे ही ध्यान देते हैं। इससे क्या होता है कि मार्केट में हमें सेलिंग साइड में अच्छे खासे मोमेंटम नहीं मिल पाती। आप देख सकते हो, इसीलिए यहाँ पे हम लोग हाई ब्रेक होने पे भी जो रेड कैंडल बन रही है यहाँ पे पुट को नहीं कर रहे, क्योंकि प्रॉब्लम यहाँ पे क्या है ना कि देखिए अगर हम लोग यहाँ पे पुट को खरीदेंगे तो मार्केट में सभी लोग, क्योंकि गैप अप बहुत बड़ा होने की वजह से इस बायर को अच्छा खासा प्रॉफिट दिख रहा है, साथ ही साथ जितने भी ट्रेडर्स हैं रिटेल वाले उनको लगता है इतना बड़ा गैप अप है तो कहीं से भी रेड कैंडल से मार्केट नीचे आ जाएगा। और यही दिक्कत होती है कि बहुत सारे सेलर्स इसमें घुस जाते हैं, उनके स्टॉप लॉसेस ऊपर की तरफ अवेलेबल हो जाते हैं। तो हमें ऐसे केस में जब बड़ा गैप डाउन या बड़ा गैप अप हो, ऐसे केस में हमें थोड़ा सा अलग सोचना है, जैसे मैंने यहाँ पे सोचा और सिंपली यहाँ पे एफ आई बी टूल लेना है, फिर इस कैंडल की जो कैंडल बनी होगी ना उससे हाई तक यहाँ पे इस तरीके से लगाना है। और देखिए 50% से मार्केट अभी फ्रेश एसएल पे काम करेगा तो यहाँ पे नीचे जाने की कोशिश नहीं करेगा। देखिए जैसे ही मार्केट में इस तरीके से नीचे आता है फिर से ग्रीन कैंडल बनाता है यहाँ पे, तो 0.5 0.618 के लेवल पे आपको कॉल खरीदना है। देखिए यहाँ पे आपको अच्छा प्रॉफिट बन सकता था। तो इस तरीके से ट्रेड आपको सोचना है। देखिए बहुत सारा लॉजिक है, बहुत सारी चीज़ें। अब यहाँ पे जैसे देखोगे सेम चीज़ हुई है। अब देखिए चार्ट खुद को रिपीट नहीं करता, ये भी एक चीज़ है। इसके लिए मैंने कहा कि आपको ये कोर्स सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए एक छोटे से वीडियो में ये सारी चीज़ें मैं कवर तो नहीं कर पाऊंगा, इसीलिए मैं आपको बताता हूँ कि इस कोर्स में जो एक एक वीडियोस दिए उससे आप सीख सकते हो। देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, मार्केट खुलते नीचे आ गया फिर ऊपर चले गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट खुलते ही ऊपर चले गया फिर नीचे आ गया, फिर यहाँ पे ऊपर नहीं गया। यहाँ पे क्यों नहीं गया, क्योंकि देखिए चार्ट रिपीट नहीं करता। अगर इस दिन भी कल के जैसा हुआ होता था तो मार्केट में सब कमाएंगे, सबको लगेगा मार्केट यहाँ से खुलने के बाद सीधा ऊपर जाएगा, लेकिन मार्केट यहाँ पे नीचे गया। तो ये भी एक रीज़न है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए बायर सेलर के बायर के एसएल अवेलेबल है, यहाँ पे बायर सेलर के एसएल अवेलेबल है। मार्केट ने हाई ब्रेक किया और ये डिस्टेंस भी प्रीवियस डे के कंपैरिजन में कम है। देखिए यहाँ पे डेढ़ सौ पॉइंट का डिस्टेंस है, तो एक साइकोलॉजिकल भी है। तो यहाँ पे सिंपली देख सकते हो एक रेड कैंडल बनी, इस रेड कैंडल को आपको पुट साइड की ट्रेड बनी। ये फर्स्ट कैंडल का हाई ब्रेक हुआ और हाई ब्रेक होते ही यहाँ पे रेड कैंडल बन गई, स्टॉप लॉसेस नीचे है, ऊपर कोई भी स्टॉप लॉसेस नहीं है। तो क्या ऊपर साइड की ट्रेड बनाएंगे? नहीं बनाएंगे, नीचे साइड की ट्रेड में प्रॉफिट बन गया। और यही चीज़ है कि कन्फ्यूजन मत होइए, कंफ्यूज मत होइए। आप बोलोगे सर यहाँ पे भी ऊपर साइड कोई स्टॉप लॉसेस नहीं है, सारे स्टॉप लॉसेस नीचे, तो यहाँ पे नीचे के साइड क्यों नहीं लिया? यही लॉजिक मैं आपको बता रहा हूँ। डिफरेंस क्या है, यहाँ पे पॉइंट्स का, ये बहुत ज़्यादा पॉइंट्स है। आप खुद ही सोच के देखिए कि अगर आपको 50 पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है तभी आप मार्केट से निकलोगे। अगर आपको 10-20 पॉइंट का प्रॉफिट दिख रहा है तो क्या आप वहाँ पे प्रॉफिट को बुक करोगे? बिल्कुल भी नहीं। तो इसीलिए प्रॉफिट अगर बड़ा दिख रहा है तो यहाँ पे बायर जो है वो मार्केट से निकलने की कोशिश करेगा, जल्दी से जल्दी, थोड़ा भी प्रॉफिट कम होने नहीं देगा। लेकिन अगर यही मार्केट अगर इस लेवल पर खुलता था तो हो सकता है मार्केट पूरा इनका प्रॉफिट कम कर दे, क्योंकि यहाँ पे जो बायर ये सोचेगा यार इतना प्रॉफिट तो हुआ नहीं है, वेट करते देखते हैं क्या करता है मार्केट, पूरा वेट करेंगे। लेकिन इस केस में मार्केट में बायर पूरा वेट नहीं करेगा, मार्केट यहाँ पे जल्दी से जल्दी थोड़ा भी प्रॉफिट कम करने लग जाए ये पोजीशन काट लेगा। और दूसरी चीज़ ये है कि मार्केट में इतना बड़ा गैप अप जब होता है या गैप डाउन होता है तो सब लोग यही सोचते हैं कि अब मार्केट और कितना ऊपर जाएगा, तो वहाँ पे वो पुट साइड, हर एक रेड कैंडल पे पुट साइड की ट्रेड बनाते हैं, पुट साइड की ट्रेड इससे क्या हो जाता है ना, सभी लोग सोचते हैं सेलिंग के साइड पे और उनके स्टॉप लॉसेस होते हैं ऊपर, तो इसीलिए यहाँ पे स्टॉप लॉस हंटिंग हो जाती है और इसीलिए यहाँ पे आप देखोगे तो मार्केट ऊपर की साइड गया। और ये केस में ऐसा नहीं था, ये केस में गैप भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं था, साथ ही साथ प्राइस चार्ट अपने आप को रिपीट नहीं करता है। प्रीवियस डे पे जो हुआ वो आज के दिन नहीं होगा, ये स्टॉप लॉस हंटिंग में आपको सीखने मिलता है। देखिए यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो क्या हुआ मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मार्केट में यहाँ पे क्या हुआ, जो बायर अवेलेबल है वो देखिए यहाँ पे बायर अवेलेबल है, मार्केट खुला यहाँ पे। अब देखिए इस बायर को भी अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया, मार्केट यहाँ पे खुला, ऊपर कोई भी स्टॉप लॉसेस नहीं है। तो आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे पुट साइड की ट्रेड बना कब सकते थे, मार्केट इस तरीके से ऊपर जाता था तो यहाँ पे मैं पुट को खरीदता था, लेकिन मार्केट ने क्या प्राइस एक्शन बनाया, मार्केट ने यहाँ पे नीचे का प्राइस एक्शन बनाया। जब मार्केट नीचे का प्राइस एक्शन बना रहा है तो मैं तो ये समझ गया कि मार्केट में अब जो ये बायर बचा है इसके टारगेट करने के पीछे मार्केट है स्टॉप लॉस को। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिंपली फिबोनाची लगाया from this low point to this high point, और आप देख सकते हो यहाँ से यहाँ तक मार्केट ने पूरी रिट्रेसमेंट कंप्लीट की, इस बायर को निकाल दिया, इसके स्टॉप लॉसेस को हंट कर लिया, ट्रेलिंग स्टॉप लॉसेस को। अब मार्केट वापस ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल देख के मैंने एंट्री बनाई। देखिए यहाँ पे भी हमें होल्ड करने पे बहुत अच्छा प्रॉफिट बन सकता था। देखिए वैसे तो दोस्तों इस वीडियो को और भी लंबा कर सकता हूँ ये सारी डिटेल्स आपको एक्सप्लेन करके, लेकिन मुझे नहीं पता कि आप लोग को कितना इंटरेस्ट इसमें है। वीडियो लंबा हो जाएगा तो आपको भी टाइम जाएगा, तो इसलिए मैं अगले वीडियो में इसे कवर कर लूँगा। पहले आप मुझे ये बताइए कि आपको आज का ये वीडियो कैसे लगा, इंटरेस्टिंग लगा कि नहीं, साथ ही साथ आपको इसके ऊपर और वीडियोस चाहिए कि नहीं ये भी मुझे बताइए। लाइव ट्रेड्स तो ऑलरेडी मैं दे रहा हूँ, जो हमारा मेंबरशिप का सेक्शन है वहाँ पर भी आपको लाइव ट्रेड्स देखने मिलेंगे और चैनल के ऊपर भी देखने मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें होती रहेंगी। अगर आपको भी हमारे चैनल के ऊपर ज्वाइन करना है तो ज्वाइन बटन दिया हुआ है, यहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ इस कोर्स को फ्री में भी देख सकते हो एसएल हंटिंग के। और दोस्तों कल के दिन जो फ्राइडे है, फ्राइडे के दिन रात 9 बजे के वीडियो में एक बहुत बड़ा सरप्राइज आप सभी ट्रेडर्स के लिए प्लान करो, तो कल का वीडियो बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में इसी तरह के कुछ नॉलेजेबल कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच और जय हिंद।